दुनिया भर के मीडिया में इंदिनों भारत के चंद्रियान 3 और रूस के लूना 25 के बीच एक तरह की रिस की खबरें दिख रही हैं। ये रेस बताई जा रही है चंद्रमा के अंचुए दक्षणी धुरूप पर पहले पहुँचने की। फिलहाल कई मीडिया रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि चांद की सदह पर लूना 25 की सौफ्ट लेंडिंग 21 अगस्त को हो सकती है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखरिक चंद्रियान 3 कब तक चांद की सदह पर पहुँच सकता है। चलिए सवाल के साथ साथ और भी कई एहम सवालों के जवाब आपको बताते हैं और चंद्रियान 3 मिशन की हर बड़ी बात को समझते हैं। मतलब ये कि लेंडर और रोवर को पूरी तरह सुरक्षित रखते हुए आराम से उन्हें चंद्रमा की सतह पर उतारा जा सके और फिर रोवर को सतह पर घुमा कर जानकारी जुटाई जा सके। अगर भारत को सौफ्ट लेंडिंग में सफलता मिलती है तो वो ऐसी उपलब्दी हासिल कर चुके अमेरिका, चीन और पूर्व सोवियत संग के कलब में शामिल हो जाएगा। अभी तक सामने आई जानकारी के मताबिक, इस रो 23 अगस्त को सौफ्ट लेंडिंग की कोशिश करेगा। लेंडर और रोवर की मिशन लाइफ एक चंदर दिवस होने का लक्ष रखा गया है, जो पृधिवी के करीब 14 दिन के बराबर होता है। चंद्रियान 3 धर्मो फिजिकल गुड़ों, चंद्र भुकम पियता, चंद्र सतह प्लाजमा वातावरण और लेंडर के उतरने की जगह के आसपास के शित्र में मौलिक संलचना की स्टेडी के लिए साइंटिफिक पेलोड ले जा रहा है। चंद्रियान 3 मिशन में एक स्वदेशी लेंडर मौडिूल, प्रोपल्शन मौडिूल और एक रोवर शामिल है। इसका मकसद अंतर ग्रेही अभिहानों के लिए ज़रूरी नई तकनीकों को विक्सित करना और प्रदर्शित करना है। लेंडर सॉफ्ट लेंडिंग करने और रोवर को तैनात करने की शमता से लेस है जो अपनी कत्रिशीलता के दोरान चांद की सतह के बारे में जानकारी जुटाएगा। प्रोपल्शन मॉडूल का प्रुमुक काम लेंडर मॉडूल को लॉंज विकल इंजक्शन से लेकर सौ किलूमिटर की चंदर गोलाकार दुरिबी कक्षा तक ले जाने और लेंडर मॉडूल को खुद से अलग करने का था। और वो ऐसा कर भी चुका है। बात चंदरियान डू मिशन की करें तो इसके दोरान आखरी पलों में लेंडर विक्रम सौफ्ट लेंडिंग करने में सफल नहीं हुआ था। भारत के इस दूसरे चंदरियान डू मिशन को चांद के धक्षनी दुरुब शेत्र से जुड़ी जानकारी जुटाने के लिए काफी एहम माना जा रहा था। चांद के धक्षनी दुरुब शेत्र के बारे में अभी तक जादा कुछ पता नहीं है इसलिए इसे रोचक माना जाता है। एक बात ये भी है कि चंदरियान डू ने चांद पर वाटर मॉलिक्यूल्स की खोज में एहम भूमिका निभाई थी जिनको लेकर और जानकारी जुटाने की भी जरूरत है। बताया जाता है कि चांद पर ऐसे गड़े हैं जहां धूप नहीं पड़ती है इन्हें कोल्ड ड्रैप कहा जाता है और इनमें पूर्व के सौर मंडल का जीवाश में रिकॉर्ड मौजूद होने की भी संभवना जताई जाती है। अगर चंद्रियान 3 से इस तरह की ठोस और विस्तरिक जानकारियां मिलती हैं तो ये काफी बड़ी बात होगी। इसरो अध्यक्ष एस सौमनात के मुताबिक चंद्रियान 2 के सफलता आधारित डिजाइन के बजाए इसरो ने चंद्रियान 3 में विफलता आधारित डिजाइन को चुना है और इस बात पर ध्यान दिया गया है कि कुछ चीजों के गलत होने पर भी इसे कैसे बचाया जाए और कैसे सफल लेंडिंग सुनिश्चित की जाए वन्हों ने कहा हमने बहुत सी विफलताओं को देखा सेंसर की विफलता इंजन की विफलता एल्गोरिदम की विफलता गणना की विफलता सोमनात ने कहा कि जो भी विफलता हो लेकिन इस रो का मकसद उससे उपर कर मिशन प पूरी तरह सफल रहे और भारत को बड़ी उपलब्दी हासिल हो।